नमस्कार, स्वागत है आपका CNEWS Bharat में। मैं हूं आपके साथ ज्योति श्रीवास्तव। खबर राजधानी लखनऊ से है, जहां स्वास्थ्य विभाग के दिशा निर्देश पर मच्छर जनित बीमारियों से निपटने के लिए लोकबंधु राजनारायण संयुक्त चिकित्सालय में इलाज के व्यापक इंतजाम किए गए हैं। बारिश के मौसम में बुखार से पीड़ित मरीजों की जांच एवं उपचार हेतु चिकित्सकों की स्पेशल टीम काम कर रही है तथा गंभीर मरीजों को भर्ती के लिए स्पेशल वार्ड की व्यवस्था की गई है। आइए देखते हैं हमारे संवाददाता उमेश विश्वकर्मा की ये खास रिपोर्ट। बारिश के मौसम में सावधान रहें, मच्छरों के काटने से कई बीमारियों का खतरा बना रहता है। मच्छरों द्वारा लोगों में फैलने वाली बीमारियों में Zika virus, West Nile virus, chikungunya virus, dengue और मलेरिया इत्यादि शामिल हैं। मच्छर जनित रोगों से निपटने के लिए उत्तर प्रदेश में स्वास्थ्य विभाग अलर्ट है और सीएचसी एवं पीएचसी सहित जिला चिकित्सालयों को एडवाइजरी जारी की गई है। इसी क्रम में राजधानी लखनऊ के कानपुर रोड स्थित लोकबंधु राजनारायण संयुक्त चिकित्सालय में मच्छर जनित रोगों से निपटने के लिए व्यापक इंतजाम किए गए हैं। डेंगू के मरीजों के लिए जहां स्पेशल वार्ड बनाया गया है, वहीं बुखार के गंभीर मरीजों के लिए एक और इमरजेंसी वार्ड बनाया गया है। लोकबंधु हास्पिटिल के निदेशक डॉक्टर सुरेश चंद्र कौशल ने बताया कि अस्पताल में प्रतिदिन 2000 से अधिक मरीज आ रहे हैं, जिनके इलाज के लिए चिकित्सकों की स्पेशल टीम लगाई गई है। बुखार के गंभीर मरीजों को बनाए गए स्पेशल वार्ड में भर्ती किया जा रहा है। उन्होंने बताया कि अस्पताल में दवाओं का व्यापक इंतजाम है और बड़े स्तर पर लोगों को स्वास्थ्य लाभ पहुंचाया जा रहा है। अस्पताल के निदेशक डॉक्टर सुरेश चंद्र कौशल ने बताया कि अस्पताल की पैथोलॉजी एवं ब्लड बैंक एक्टिव है। बुखार पीड़ितों की ब्लड जांच एवं भर्ती मरीजों को ब्लड एवं प्लेटलेट्स के लिए अब इधर उधर दौड़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसी क्रम में हमारे संवाददाता उमेश विश्वकर्मा ने अस्पताल के निदेशक सुरेश चंद्र कौशल से खास बातचीत की। तो आइए देखते हैं अस्पताल की व्यवस्थाओं को लेकर डॉक्टर सुरेश चंद्र कौशल ने क्या कुछ कहा।
बारिश का मौसम समाप्ति की ओर है और जगह-जगह जलभराव की समस्या को लेकर मच्छर जनित रोगों का खतरा बढ़ चुका है। तमाम तरह के बुखार हो रहे हैं लोगों को, जिसके लिए स्वास्थ्य विभाग द्वारा गाइडलाइन भी जारी कर दी गई है। सभी जिला चिकित्सा चिकित्सालयों में निर्देश दिए गए हैं कि बुखार के रोकथाम के लिए उचित प्रबंध किए जाएं। इसी क्रम में हमारे साथ लोकबंधु हास्पिटल के डायरेक्टर महोदय हैं, इनसे हम बात करना चाहेंगे। हॉस्पिटल में क्या तैयारी की गई है? तरह तरह के बुखार हो रहे हैं सर, डेंगू मलेरिया इत्यादि का खतरा बढ़ा हुआ है।
इस समय जो है वो चूँकि बारिश हो रही है और बारिश लगभग जाने वाली भी है, तो इस समय इन्फेक्शन का क्रम बढ़ जाता है, इन्फेक्शन के मरीज़ बढ़ जाते हैं। और जैसा भी आपने कहा कि डेंगू मलेरिया चिकनगुनिया, ये सब मरीज़ भी बढ़ते हैं, उनकी संख्या बढ़ जाती है। तो बीच में भी सरकार की तरफ से जो है एडवाइजरी जारी हुई कि हम लोगों को जो है एक वार्ड आरक्षित करने हैं, वार्डों में सुविधाएं हैं, तो हमने एक दो वार्ड आरक्षित कर रखे हैं, उनको उनमें मच्छरदानियाँ भी प्रोवाइड कर रखी हैं, लगा रखी हैं, बल्कि कोई मरीज़ आता है तो उसके लिए कोई बुखार का मरीज़ आ रहा है। दूसरी जांच की प्रक्रिया जो है हमारी लैब लगातार खुली हुई, चौबीसों घंटे जांच कर रहे हैं। जांच के कंफर्मेशन के बाद कोई लगता है कि कोई मरीज़ हमारा जो है वो मलेरिया, चिकनगुनिया या उस उससे संबंधित है तो वो पर्टिकुलर वार्ड में भेजा जाएगा। और एडवाइजरी में और बातें जो कही गई हैं वो ये है कि हमारे पास दवाओं की उपलब्धता है, मैन पावर है, बाकी साफ़ सफाई एक बड़ी चीज़ है, क्योंकि चिकित्सालय परिसर में या यूँ ही कहें कि पब्लिक के लिए भी बात करें तो not only चिकित्सालय परिसर कि कहीं पर भी पानी का जमाव न होने दें। पानी जमा रहेगा, पानी इकट्ठा रहेगा, पानी रुका हुए पानी में मच्छर जो है पैदा होते हैं। तो प्रयास ये करें कि अपने घरों में भी जो है पानी जहाँ भी रुकता है, जैसे कि खुले आपके पास जो है कोई गमले हैं, टायर हैं, कूलर हैं, जहाँ पे पानी जो है वो रुका रहता है तो उसको खाली कर दें, क्योंकि वही एक सोर्स होता है मच्छरों के पैदा होने का। मच्छर जितने कम होंगे बीमारी की संभावनाएं कम होंगी। दूसरा ये है कि बचने का तरीका ये है कि मच्छर आपको कम काटें, एक तो सोते समय मच्छरदानी का प्रयोग करें या या मॉस्किटो रिपेलेंट बहुत सारी जो आपकी क्रीम आती हैं, अगरबत्ती आती हैं, उस तरह की चीज़ों का इस्तेमाल करें। पूरी बाँह के कपड़े पहने, पूरी बाँह फुल शर्ट के और पजामा या पैंट जो है पहने, ताकि कम से कम मच्छरों को अवसर मिले काटने का।
सर, प्राय देखा जाता है कि स्कूलों में बच्चे हाफ शर्ट या इत्यादि ड्रेसेस पहन के जाते हैं, तो उनके लिए भी तो ये चीज़ होना चाहिए कि फुल शर्ट पहने, स्कूल वालों के लिए भी कुछ निर्देश होना चाहिए।
बिल्कुल, स्कूलों में भी चूँकि वही बात है कि बच्चे तो वैसे भी चूँकि वहाँ स्कूल के आसपास पानी ना जमा होने दें और स्कूलों में या सार्वजनिक जगहों पर जो है वो मच्छर जनित मच्छरों के रिपेलेंट जो होते हैं, मच्छरों को भगाने या मारने वाली दवाएं, उनका छिड़काव किया जाना चाहिए। धुआं जो है वो किया जाता है, तो वो सब जो है वो प्रक्रियाएं अपनाई जानी चाहिए।
जैसा कि कोई मरीज़ डेंगू का आता है तो ज़्यादातर समस्याएं प्लेटलेट्स घटने की होती है, तो अपने यहाँ तो ब्लड बैंक भी हैं, तो क्या सारी सुविधाएं उपलब्ध हैं कि उनको किसी भी तरह की खून की कमी नहीं पड़ेगी, प्लेटलेट्स की कमी नहीं पड़ेगी?
जी, हमारे यहाँ ब्लड बैंक जो है, ब्लड बैंक भी चौबीसों घंटे चल रहा है और हमारे पास ब्लड सेपरेशन यूनिट भी है, कंपोनेंट यूनिट है, तो अगर यदि आवश्यकता होती है तो हम अपने मरीजों को देते भी हैं और प्रयास ये रहेगा कि अगर इस तरह के मरीज़ बढ़ते हैं तो उनको भी मिलता रहे।
फ़िलहाल देखा जा रहा है कि भीड़ लोगों की बढ़ती जा रही है, अस्पताल में काफ़ी भीड़ हो रही है, बाहर लोग लाइन लगाए हुए हैं, तो क्या क्या चुनौतियों का सामना करना पड़ रहा है और आम जनमानस से क्या अपील करना चाहते हैं कि जैसे कि अस्पताल में अव्यवस्था उत्पन्न ना हो?
जी, भीड़ बढ़ रही है तो ठीक है, एक तो ये हमारे लिए एक मतलब पॉजिटिव चीज़ है कि मरीज़ हमारे पास आ रहे हैं। तो लेकिन मैं आने वाली जनता से रिक्वेस्ट करूँगा बोले कि हम जो है पर्चे ऑनलाइन पर्चे बनवा रहे हैं। इसमें हो सकता है कि थोड़ा सा समय लगता हो, लेकिन ये आगे चल कर के आपके लिए बहुत ही सुविधाजनक होगा। दूसरी चीज़ और भी चीज़ें हैं, जैसे कि जांच हो रही है, लाइन में लग कर के जो है वो करेंगे तो एक जो है वो आपको सुविधा रहेगी। दूसरा ये है कि अस्पताल के भी अपने कुछ नियम हैं, इधर उधर गंदगी ना फैलाएं, अस्पताल के जो नियम हैं उनको फॉलो करें। अभी आने वाले भविष्य में चिकित्सालय में जो है हमारे सुरक्षा गार्ड जो है पूर्व सैनिक इसको टेक ओवर कर लेंगे। तभी हमारी आपसे अपील होगी कि जब आप आए चिकित्सालय आएँ तो जो हमारे सुरक्षा के नियम हैं उन नियमों को तोड़ने ना तोड़ें। ख़ास तौर से दिक्कत क्या होती है कि हमारी गाड़ियाँ पार्किंग में लोग खड़ा करने से उनको हेजिटेशन होता है, गाड़ियों को पार्किंग में खड़ी करें तो उसके लिए आपको सभी को आसानी रहेगी और जो नियम है उस नियम को फॉलो करें।
जैसा कि देखा जा रहा है कि पार्किंग की समस्या, पार्किंग की आपने बात की है, निश्चित रूप से गंभीर समस्या है। इमरजेंसी के गेट के सामने काफ़ी गाड़ियाँ लोगों की खड़ी हो जाती हैं, किंतु क्या इस दिशा में नगर निगम से आप लोगों ने बात नहीं की सर कि बाहर पार्किंग की व्यवस्था की जाए, जैसा कि नगर निगम की पार्किंग की जिम्मेदारी होती है?
जी, इस इस संबंध चूँकि हमारे पास स्पेस कम है तो स्वाभाविक सी बात है गाड़ियाँ अंदर हो जाती हैं तो एम्बुलेंस निकलने में या मरीजों को आने जाने में परेशानी होती है। हमने नगर निगम से भी अपील की है, उनको एक पत्र भी लिखा है कि बाहर की जो अवैध गाड़ियाँ खड़ी रहती हैं उनको हटा करके एक वैध पार्किंग हो जाए तो हमारी जो गाड़ियाँ आती हैं वो बाहर खड़ी हो जाएंगी और उन्हें आश्वासन भी मिला है हमको निकट भविष्य में करने का।
फिलहाल फिलहाल सर बात हो रही थी बुखार की, तो लगभग पर डे बुखार के कितने मरीज अस्पताल में आ रहे हैं?
आ, हम ये मान के चलें कि जैसे हमारी रोज़ की जो ओपीडी है वो लगभग दो से बाईस सौ तेईस सौ के करीब जा रही है, तो मान कर चलें कि कम से कम पच्चीस से तीस परसेंट मरीज हमारे बुखार के आ रहे हैं।
तो फिलहाल लोकबंधु हास्पिटिल में रोज़ यहाँ पे दो सौ से ढाई सौ करीब मरीज यहाँ आ रहे हैं और समुचित इलाज की व्यवस्था की गई है, दवाओं का पर्याप्त इंतजाम है और वार्डों में दो वार्ड बनाए गए हैं जो डेंगू मलेरिया आदि इत्यादि से पीड़ित अगर वो होते हैं तो उनको वहाँ भर्ती करने की व्यवस्था भी है, दवाओं की व्यवस्था है। साफ सफाई का विशेष ख्याल लोकबंधु हास्पिटिल में रखा जाता है। प्रायः देखा जाता है कि यहाँ पर डायरेक्टर महोदय के दिशा निर्देशन में यहाँ के चिकित्सक स्टाफ श्रमदान करते हैं, खुद साफ सफाई यहाँ पर कर एक पूरे प्रदेश को एक उदाहरण पेश कर रहे हैं। सहयोगी सुनील कुमार पाल के साथ उमेश विश्वकर्मा, CNEWS Bharat.
फिलहाल इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए CNEWS Bharat.